TDESTORE के सभी व्यूअर्स, आज की इस वीडियो पे ये हमारे पास Redmi note 4 mobile है। और Redmi note 4 में क्या होता है कि जो चार्जिंग इंडिकेटर होता है, काफ़ी सारे मोबाइल में चार्जिंग परसेंटेज राइट की टॉप कॉर्नर पे दिखाता है, जिससे मोबाइल थोड़ा सा डिस्प्ले ख़राब है, जिस वजह से आपको दिख नहीं रहा होगा। फिर भी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कोई भी चार्जिंग परसेंटेज दिखा नहीं रहा है, जहाँ पे ये नेटवर्क सिग्नल के पास, वोल्टेज के पास ही दिखाता है। इसका जो चार्जिंग परसेंटेज है, ये लेफ्ट साइड में ये ग्रीन कलर का जो लाइन आपको दिख रहा है ना, ये ग्रीन कलर का लाइन ही इसकी चार्जिंग परसेंटेज है, बट इसमें प्रॉपर परसेंटेज पता नहीं चलता है। तो कैसे इसको आप फिर से रीसेट कर सकते हैं या फिर से सेटिंग लगा के आप सही चार्जिंग परसेंटेज पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के रिलेटेड और सॉल्यूशंस की वीडियोस देखने के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेटिंग ऑप्शन पे टैप करना है। अगर आप चाहो तो ये वाला सेटिंग आइकॉन एप्लीकेशन में भी टैप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको नीचे जाना होगा, यहाँ पे आपको मिलेगी एक option notification and status bar. तो लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड के नीचे आपको notification and status bar icon मिलेगी, उसके ऊपर टैप करना होगा। उसके नीचे आपको देखना है, यहाँ पे आप नोटिफिकेशन है, टोगल पोजीशन है, शो नोटिफिकेशन आइकन, यहाँ पे आप इसे ऑन ऑफ डिसेबल एनेबल करके नोटिफिकेशन आइकन को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पे इसके नीचे नीचे जाता हूँ तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है बैटरी इंडिकेटर नाम की। तो बैटरी इंडिकेटर की जो ऑप्शन है यहाँ पे देखिए टॉप बार लिखा गया है, तो इसीलिए यहाँ पे टॉप बार पे ये सेट हुआ है या रीसेट जो सॉफ्टवेयर अपडेट के दौरान हुआ है, इस वजह से यहाँ पे एक बार लाइन दिख रहा है। हमें सबसे पहले क्या करना है, ये बैटरी इंडिकेटर के ऊपर टैप करना है। इसे टॉप बार की जगह हमें परसेंटेज पे सेट करना है। जैसे ही हम परसेंटेज पे सेट किया, आप देखो यहाँ पे हमारी बैटरी इंडिकेटर परसेंटेज आ गया। तो फिर से हम यहाँ पे इसे परसेंटेज पे रखते तो यहाँ पे 44 परसेंटेज दिखा रहा है। आप अच्छे से देखिए 44 परसेंटेज। तो सब उसके बाद हमें इसे ग्राफिकल में सेट करते तो यहाँ पे ये ग्राफिकल आ गया, बट इसमें प्रॉपर परसेंटेज पता नहीं चलता है। अगर आप इसे टॉप बार सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे एक ब्लू कलर का बार लाइन आ गया। अगर ये फुल होगा तो इतना दिखाएगा, हाफ होगा तो इतना ही दिखाएगा। तो हमें इससे सेट करना है परसेंटेज पर। यहाँ पे आपको 44 परसेंटेज दिखा गया। आप ये इसी टाइप का काफ़ी सारे स्मार्टफोन में यही सेम प्रॉब्लम है, तो आप इसे सेट कर सकते हैं। बट डिवाइस टू डिवाइस ये वेरी करता है कौन सी नाम पे ये वाला ऑप्शन आपको मिलेगी। बट Redmi note 4 पे ये तो notification and status bar icon पे मिल ही जाता है। तो और Redmi के और भी डिवाइस में ही सेम फार्मूला होगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कि अगले नई वीडियो पे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।